तभी बाहर दरवाजे पर दस्तक पड़ी। सिंगला ने उठकर दरवाज़ा खोला तो बाहर उसी क्लर्क को खड़ा पाया जो उसे ऑफिस में मिला था। मैं आपको ये बोलने आया हूँ डॉक्टर साहब कि किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो बताइए। सिंगला सन्नाटे में आ गया। डॉक्टर साहब? हाँ आप हैं ना, तुम्हें कैसे मालूम? वो आपकी कार पर डॉक्टर वाला स्टिकर लगा है। हो हो तो उस स्टिकर से तुमने मुझे डॉक्टर समझ लिया? गलत समझा? हाँ बिल्कुल, मैं डॉक्टर नहीं हूँ, मैं तो मैं तो सेल्स टैक्स ऑफिसर हूँ। जिसकी वो कार है ना, वो डॉक्टर है, जो कि मेरा दोस्त है और मैंने उससे कार उधार मांगी है। ओ अच्छा, बहरहाल कोई हॉट या कोल्ड ड्रिंक, विस्की, जिन या वोदका? हाँ ज़रूरत होगी तो बताऊँगा। भुनभुनाते हुए सिंगला ने उसके मुंह पर दरवाज़ा बंद किया, फिर बेडरूम के दरवाजे पर पहुंचा। क्या कर रही हो अंदर? उसने पूछा। आके देख लो। सिंगला ने दरवाजे को धक्का दिया तो पाया कि वो लॉक्ड नहीं था। वो भीतर दाखिल हुआ। भीतर डबल बेड के सिरहाने पर एक टेबल लैंप जल रहा था। उसकी रोशनी में उसने देखा कि उसने अपने सारे कपड़े उतार कर कुर्सी पर रख दिए थे और वो पलंग पर कंबल ओढ़े हुए लेटी हुई थी। वो एक ही ड्रेस है ना, ख़राब हो जाती। अब तुम भी एहतियात बरतो और कि तुम्हारा सूट ख़राब ना हो। उसने सहमति में सर हिलाया। लाइट बंद कर दूँ? हाँ। और उसने टेबल लैंप का स्विच ऑफ कर दिया। सिंगला भी अपने कपड़ों को तिलांजलि देकर कंबल के नीचे उसके पहलू में पहुंच गया। फिर पता नहीं कितना अरसा उनमें से खेल चला, जिसमें दोनों खिलाड़ियों की जीत हुई या किसी एक की। थोड़ी देर बाद नमिता ने साइड टेबल पर से सिगरेट का पैकेट उठाकर दो सिगरेट सुलगाए और एक सिंगला को दिया। खामोशी से दोनों कश लगाने लगे। अब किस्सा आगे बढ़ाओ, सिंगला बोला। किस्सा? हाँ, जो बार में अधूरा रह गया था, जिसे तुम टीवी सीरियल के एपिसोड्स की तरह पेश कर रही हो। अच्छा वो, हाँ। कहाँ थी मैं? तुम अंधेरी में। तुम वहाँ की नाइट क्लब में मैनेजर, बिग बॉस तुम्हारे रूप का दीवाना, उसने तुम्हें प्रपोज़ किया और तुमने प्रपोज़ल अपनी शर्तों पर कबूल किया। हम्म, कैसी शर्तें? सुख सुविधा, स्टेटस, आडंबर जैसी छोटी मोटी कई थी, लेकिन अहम अहम तरीन एक ही थी। क्या? मैंने उस पर अपना पैसे का मुंह उजागर कर दिया। बचपन से चली आ रही अपनी अभिलाषा उसे बता दी। नोट, इतने नोट कि तुम्हारे पास हों कि तुम गिन भी ना पाओ। हम्म, और क्या नतीजा निकला? बेहद हैरान। उसका ख्याल था कि उसे शादी के ख्याल से ही मैं पागल हो जाऊंगी और इस डर से गोली की तरह हाँ बोलूँगी और कहीं वो अपना प्रपोज़ल वापस ना ले ले।
लेकिन ऐसा हुआ नहीं। फिर फिर उसने संजीदा होकर पूछा कि क्या थी मेरी अहम तरीन शर्त? और वो शर्त बयान करने से पहले मैंने साफ उसको बोला कि मैंने उससे कोई मोहब्बत नहीं की थी, लेकिन अपनी दौलत की चाह पूरी होते देखने के लिए मैं उससे मोहब्बत करना सीखने को तैयार थी। उसकी आज्ञाकारी, उसकी हर ज़रूरत को अपना फ़र्ज़ अपनाकर पूरा करने वाली बीवी बनने को तैयार थी, लेकिन निष्ठावान ऑनेस्ट बीवी बनने की कोई गारंटी नहीं कर सकती थी, क्योंकि वो मेरे से लगभग दुगनी उम्र का था। दो बीवियों का सुख पहले ही भोग चुका था और मैं मैं तो जवान थी। जैसे मैं उसकी जिस्मानी ज़रूरतों को पूरा कर सकती थी, वैसे मेरी जिस्मानी ज़रूरतों को वो पूरा नहीं कर सकता था। इसलिए कभी मैं भटक सकती थी, मेरा पाँव फिसल सकता था। मैंने दिल से कहा, मैं कोशिश करूँगी कि ऐसा कभी ना हो, लेकिन कभी फिर भी हो जाए तो उसने कहर नहीं ढाने लगना था, उसने मेरे खून का प्यासा नहीं बनना था। तो उसको ये बात कबूल हो गई? सिंगला हैरानी से बोला। आम हालात में शायद हरगिज़ कबूल ना होती, कोई बड़ी बात नहीं कि वो बात मेरे कहने भर से ही वो मेरी गर्दन थाम लेता, लेकिन मेरी स्पष्टवादिता ने, मेरी निश्चलता ने, इतनी बड़ी बात उसके मुंह पर कह देने के मेरे हौसले ने उसे चित कर दिया। हर उम्र दराज शख्स को अपनी नौजवान बीवी से छल, फरेब और बेवफाई की हमेशा उम्मीद होती है, लेकिन क्या कोई बीवी कबूल करती है कि वो वैसी है? रंगे हाथों पकड़े जाने पर भी नहीं कबूल करती। उस नाजुक स्थिति से बच निकलने के लिए कोई ना कोई तो कहानी गढ़ ही लेती है और रोना रोना, टसुए बहाना और सारे छल करके अपनी बात को मनवा कर ही छोड़ती है। बतौर पति सदानंद पुणेकर की मनोस्थिति इससे जुदा कहीं हो सकती थी और कोई बड़ी बात नहीं कि उस दुश्वारी में वो कंप्रोमाइज़ के बाद ही उसने मुझे प्रपोज़ किया था। ठीक। खुला खेलने से परहेज़ की हिदायत के साथ, डिस्क्रिशन बरतने की हिदायत के साथ उसने ये बात कबूल की। बोला, आँख कुछ ना देखे तो दिल कुछ महसूस नहीं करता। ऐसी काबिलियत की बात कही उसने। हूँ, अपनी ज़बानी अपने उम्र दराज होने का, हंड्रेड परसेंट फिजिकली फिट ना होने का हैंडीकेप उसने कबूल किया। साफ बोला कि अपने से आधी उम्र की बीवी से सौ फीसदी फेथफुल होने की उम्मीद कोई अहमक ही कर सकता था, जो कि वो नहीं था। और कहा कि जैसे मैंने मेरी अभिलाषा खुद को नोटों के पहाड़ पर बैठा देखने की थी, वैसे ही उसकी अभिलाषा मेरा मालिक बनने की थी। और किसी कीमती चीज़ का मालिक बनने के लिए उसके मुंह मांगे दाम तो चुकाने ही पड़ते हैं ना। हम्म, खरीदी चीज़ का पोजीशन सौ फीसदी होता है, बशर्ते कि कैश पेमेंट हथेली पर रखी हो। ऐसा नहीं हुआ था। एक नज़रिए से हुआ था और एक नज़रिए से नहीं भी हुआ था। क्या मतलब?
तुम बात को मुझे मेरे ढंग से कहने दो, वरना मुझे बात ही भूल जाएगी। I am drunk, remember? Sorry. मैंने उसे कहा कि उसे मौत का अंदेशा सताता था तो वो शादी करता और फिर सच में मर जाता तो मेरा क्या होता? वो बोला, वो मेरे नाम अपनी वसीयत कर सकता था। मैंने कहा, वसीयत कभी भी बदली जा सकती थी, या उसकी मौत के बाद मुझे मालूम पड़ सकता था कि उसने पीछे कुछ भी नहीं छोड़ा था, तो ये कैसे हो सकता था? मेरे लिए कुछ नहीं छोड़ा था, सब अपनी ज़िंदगी में ही किसी और के हवाले कर दिया था। किसके? किसी के भी। मैंने तो एक संभावना व्यक्त की थी, एक हाइपोथेटिकल बात कही थी। आई सी, लेकिन तुम अपनी अहम तरीन शर्त की बाबत कुछ कहने जा रही थी। यही अहम तरीन शर्त थी ना भाई, कि अपने आप को उसके हवाले करने के शुक्राने की मुझे कोई गारंटी होनी चाहिए थी। क्या? कितनी? पाँच करोड़। सिंगला के मुंह से सीटी निकल गई। मैंने कहा कि वो पाँच करोड़ की रकम एक मुश्त बैंक में जमा कराए और इस प्रावधान के साथ बैंक को उसका ट्रस्टी नियुक्त करे कि उसकी मौत के बाद बिना किसी झंझट के, बिना किसी हुज्जत के, बिना किसी रेड टेप के बैंक वो रकम मेरे हवाले कर दे। वो उस अकाउंट को बंद नहीं करा सकता था, पैसा नहीं निकाल सकता था, पैसा ट्रांसफ़र नहीं कर सकता था, उसकी सेकंड पार्टी को, जो कि मैं थी, तब्दील भी नहीं कर सकता था। एक ही सूरत में वो अकाउंट बंद हो सकता था और वो उस रकम का अधिकारी बन सकता था जब मैं उसे तलाक दे देती, वरना वो उसे छू भी नहीं सकता था। और वो तुम्हें तलाक दे देता तो तो भी ट्रस्ट भंग नहीं हो सकता था, तो भी उस पैसे की मालकिन मैं होती। उसने ये शर्तें पूरी कर दी? हाँ, बराबर करी। तभी तो मैं मिसेस सदानंद पुणेकर बनी, तभी तो वो मेरे पर काबिज़ हुआ। इस तमाम मूल भाव में कोठारी तुम्हारा लीगल एडवाइज़र था? उसका मेरे से मुलाकात होने से कई साल पहले से वो उसका वकील था। और तुम्हारा? इतनी बड़ी बात थी, कोई तो यकीनन हो गई ना? हाँ था। मुंबई का एक बड़ा वकील उस मामले में मेरा एडवाइज़र था, लेकिन सदा को मैंने इसकी भनक भी नहीं लगने दी। जो राय मुझे उस वकील से मिली थी मैंने उसी को कबूल नहीं कर दिया था। मैंने गुंजन शाह नाम के एक और टॉप के वकील से एग्रीमेंट का, बैंक अकाउंट का, ट्रस्टीशिप का हर पहलू डबल चेक करवाया था। कमाल है, सूरत से तो तुम इतनी पहुंची हुई नहीं लगती हो। तब तो बिल्कुल ही नहीं लगती थी, लेकिन हो, तुम कहते हो तो हाँ हूँ, मैं कहता हूँ तो हूँ। और गुंजन शाह, मैंने ये नाम सुना है। कैसे सुना है? कभी क्लाइंट बने उसके? अरे नहीं नहीं, अखबारों में अक्सर जिक्र आता रहता है, क्योंकि ये बहुत ही फसादी कंट्रोवर्शियल केस ज़्यादा लड़ता है, राइट? अब मेरे को इससे क्या, मेरे को तो एक माकूल चौकस राय की ज़रूरत थी जो मुझे मिल गई। और फीस क्या भरी? हाँ, मुस्कुरा के दिखा दिया बस। तब साठ के पेटे में था तो क्या हुआ? बोला फीस पेंडिंग, आगे वाले आगे समय में वास्ता पड़ेगा तो पिछली फीस को वो वसूल कर लेगा। हम्म।
ठीक है, समझ गया मैं। जल रहे हो? नहीं। अच्छा बहरहाल पुणेकर की मौत की सूरत में तुम पाँच करोड़ की मालकिन बन जाओगी। उससे भी ज़्यादा की। ये तो मेरा सरेंडर की फ़ीस है। बतौर विधवा मेरे और भी अधिकार होंगे। क्या पता जो कुछ भी वो पीछे छोड़े उन सब की मालकिन उसकी विधवा ही हो। लेकिन मैं संतोषी जीव हूँ, मैं पाँच करोड़ से ही सब्र कर लूँगी। वाह, क्या कहने तुम्हारे। और वो बड़े ही कुटिल भाव से हंसी। और मनी बेल्ट से? फिर बोली, वो मर गया तो वो तो मैं नहीं छोड़ने वाली ना। सबसे पहले उसी को काबू में करूँगी, क्योंकि उसकी तो किसी को खबर भी नहीं, कोई उसे मिस नहीं करेगा। बहुत माल होता है उसमें। हाँ, होता ही होगा। होता ही होगा, मालूम नहीं तुम्हें। मैं उसकी पॉकेट्स खोलकर भीतर कभी नहीं झाँक पाई, लेकिन हाँ, मुझे पूरा यकीन है कि उसमें मोटा माल होता है, तभी तो उसे कभी अपने जिस्म से अलग नहीं करता, सोते वक्त भी नहीं। मकसद क्या है इस तरह से माल अपने पास रखने का? खुद तो कुछ नहीं बताता, लेकिन मेरा अंदाज़ा है वो ख़तरनाक धंधे में है ना, कभी उसे एकाएक फ़रार होना पड़ गया तब वो माल ही तो उसके काम आएगा। कितना माल होगा? एक करोड़ तक का तो मेरा अंदाज़ा है। मनी बेल्ट में, फॉरेन करेंसी की सूरत में, हीरे जवाहरात की सूरत में। ओ, तो एक करोड़ जमा पाँच करोड़ मिनिमम। हाँ, मुझे नहीं मालूम था कि औरत इतनी महंगी शय थी। <laughs> क्योंकि तुम्हें फ्री में हासिल है ना। उसने आहत भाव से उसकी तरफ देखा। उसने उचका कर सिंगला के गाल को गाल पर एक चुम्बन अंकित किया और बोली, सॉरी। तो अपनी बचपन की अभिलाषा पूरी करने के लिए तुमने एक उम्र दराज शख्स को चुना। चुना नहीं, पल्ले पड़ा। किसी नौजवान को चुनती तो एक बल्लियों उछलते दिन और तंबू की तरह तनी पतलून के अलावा क्या पल्ले पड़ता। पैसा तो ऐसे ही लोगों के पास होता है दाव लगाने को, नौजवानों के पास कहाँ होता है। होता तो है, तो वो डांसर के लिए नहीं होता, फिर भी होता है तो एक आध रात के लिए आइटम को मुझे, मुझ जैसे किसी को भी किराए पर लेने के लिए होता है। आउटराइट परचेज़ के लिए तो बिल्कुल नहीं होता। वैसे तुमने जो किया ठीक किया। हम्म, no regrets. No no regrets. उसने उसके मरे बिना तो तुम्हारा हाथ कुछ नहीं आने वाला, लेकिन हाँ ये बात तो है, लेकिन उसका दिल कमज़ोर है। वो एक क्षण ठिठकी और अर्थपूर्ण स्वर में बोली, कमज़ोर दिल मौत की गारंटी नहीं होता। निहायत झोल झाल तंदुरुस्ती वाले लोग भी अस्सी अस्सी साल तक ज़िंदा रहते पाए गए हैं। तुम्हारे मुंह में खाक? मैं उसका डॉक्टर हूँ, मैंने हकीकत बयान की है और बतौर डॉक्टर एक जनरल बात कही है।
तो कोई ऐसी बात ना कहो जो मेरे इंटरेस्ट के ख़िलाफ़ जाती है। तुम तो उसकी मौत की कामना करती जान पड़ती हो। अस्सी साल, तब तक मैं पचपन की, ख्याल से रूह कांपती है। बुढ़ापे में पैसा हाथ आया तो क्या आया? स्वीट हार्ट, मौत का अपना शेड्यूल होता है, उस पर किसी दूसरे का शेड्यूल हावी नहीं हो सकता। क्या मतलब? भाई मौत आती है, बुलाई नहीं जाती। <laughs> तुम्हें पक्का मालूम है कि मौत बुलाई नहीं जाती? सिंगला ने सकपका कर उसकी तरफ देखा। होश उड़ गए। हाँ, और नशा भी, मेरा भी यार। इस वक्त और कहाँ मिलेगी? उसने अपनी नन्ही सी कलाई घड़ी पर निगाह डाली। अब तक तो वाइट रोज़ का बार भी बंद हो गया होगा। तुम गाड़ी में रखते हो? नहीं। लानत। वो क्लर्क जो भी आया था कहता था यहाँ मिलती है। That's a good news. जाओ पता करो, तब तक मैं शावर लेती हूँ। खाना छोड़ो ना खाना, तुम जाओ मालूम करो। और साथ में उसने एक गाली बकी। लगता नहीं तुम्हारा नशा उड़ गया है। क्यों भला? ऐसी ज़बान कोई नशे में ही बोल सकता है। ऐसी कोई बात नहीं, गालियाँ बकने का मुझे शौक़ है, जो कि मुलाहिज़े में डॉक्टर होना, संभ्रांत नागरिक। तुम्हारे साथ कभी पूरा ना किया, कभी छूट देना। ऐसी ऐसी गालियाँ सुनाऊंगी ना कि पनाह मांग जाओगे। You can't be serious, please go now. वो उठकर बाथरूम में दाखिल हो गई। सिंगला बोतल के साथ वापस लौटा तो उसने उसे बड़ा सा बाथ टॉवल लपेटे पलंग पर आरती पालती मारे बैठे और सिगरेट के कश लगाते पाया। तत्काल उसने आधा बाकी सिगरेट उसकी तरफ बढ़ा दिया। सिंगला ने ड्रिंक्स बनाए और जाम से जाम टकराया। अच्छा एक बात सच सच बताओ, फिर वो संजीदगी से बोली, उसकी हेल्थ कैसी है? ठीक है, कुछ नहीं हुआ उसकी हेल्थ को। कुछ भी नहीं हुआ? नहीं, उसे हार्ट अटैक आ चुका है। हाँ तो एक हार्ट अटैक इस बात की गारंटी नहीं होता कि दूसरा पीछे पीछे आ रहा होगा। तीसरा? क्या तीसरा? अरे उसे पहले दो बार हार्ट अटैक आ चुका है। माइल्ड, ना आने जैसा। कौन कहता है? वही कहता है। उसे क्या मालूम? इस बाबत मैंने डॉक्टर देश पांडे से भी बात की थी, उसने उसके दिल को ऐन चौकस बताया था। हम्म, देखो हार्ट में करिश्माई कुव्वत होती है, उसका हुआ छोटा मोटा डैमेज वो खुद ही रिपेयर हो जाता है। मैंने जब भी उसका ईसीजी निकाला था ठीक पाया था। ज़्यादा भरोसे का टेस्ट टीएमटी होता है, लेकिन उसके लिए वो एक ही बार राज़ी हुआ था और दो मिनट में ही क्विट कर गया था। उतने में कोई नुक्स उजागर नहीं हुआ था। साफ बोलो ना, गामा पहलवान है। ऐसी बात नहीं है। तो कैसी बात है? माय हनी चाइल्ड, खराबी उसकी हेल्थ में नहीं, उसके लाइफस्टाइल में है, जिसे वो कंट्रोल नहीं करेगा तो हेल्थ को जो अभी तक नहीं हुआ वो सब होगा, सब कुछ होगा। कब? अब क्या पता कब। तुमने खुद तो कहा था ना कि हमारी कब्रों पर थूक के मरेगा। वो तो मैंने गुस्से में कहा था, भड़ास निकाली थी। असल बात बोलो।
इन बातों का कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं होता। बूढ़े बैठे रहते हैं, जवान चले जाते हैं, तंदुरुस्त मर जाते हैं, बीमार हाय हाय करते रहते हैं और जीते रहते हैं। कोई छोटा झटका नहीं झेल पाता और कोई मैसिव स्ट्रोक के बाद भी बच जाता है। हम लोग किसी को बिल्कुल ठीक हो चुका बताकर घर भेजते हैं और वो रास्ते में मर जाता है। किसी को बोलते हैं वो रात नहीं काटने वाला और वो उठकर बैठ जाता है जैसे कि कभी कुछ हुआ ही ना हो। मैं तुम्हें बात को दूसरे तरीके से समझाता हूँ। भूचाल में नई बनी आरसीसी की मजबूत इमारत तो ढेर हो जाती है, लेकिन पुरानी जर्जर इमारत सलामत खड़ी रहती है और बाढ़ में स्टीमर डूब जाते हैं और नाव तैरती रहती है। अंधड़ किसी को साथ उड़ा ले जाता है और किसी को छू के गुजर जाता है। हाँ, बात तो ठीक है तुम्हारी। अच्छा, एक बात पूछना चाहता हूँ, तुम आज़ाद होती, पहले से शादी नहीं करी होती तो क्या मुझसे शादी कर लेती? हाँ, मेरा दिल रखने के लिए ऐसा बोल रही हो ना? सच बात बोलो। सच ही बोल रही हूँ। फिर तुम्हारी ख्वाहिश का क्या होता? तुम्हें कोई जरिया निकालना पड़ता उसे पूरा करने का। मैं तो नहीं निकाल पाता। मेरे लिए तो पाँच करोड़ रुपया पाँच जन्म में कमाना मुहाल होता। मंजिल तक पहुंचने का दृढ़ संकल्प हो तो रास्ता अपने आप बन जाता है। एक रास्ता बना ना अपने आप। कौन सा? तुम्हें मालूम है कौन सा। फिर भी खुल के बोलने से डर लगता है, इसलिए मेरी ज़बान सुनना चाहते हो। हीरोइन, तुम्हें मालूम है? Welcome to the lodge partner. Kothari, Kothari की क्या पोजीशन है? किस बाबत? वो भी लॉज का चार्टेड मेंबर है, हीरोइन के मकड़जाल में गिरफ्तार है। ये मुझे नहीं मालूम। क्या बात करती हो, जब मेरी बाबत जानती हो तो कोठारी की बाबत क्यों नहीं जानती? सच में नहीं जानती हूँ। हो सकता है सदा ने कभी चाहा ही ना हो कि कोठारी इस धंधे में शामिल हो। कोठारी उसका वकील है ना, लीगल एडवाइज़र, ट्रबल शूटर, ये अपने आप में फुल टाइम जॉब है, इसलिए हो सकता है सदा ने उसे कभी इन बोला ही ना हो। फिर भी वो इन बोले तो क्या होगा, तो कोठारी को इन होना ही पड़ेगा। ऐसा? हाँ, उसने तुम्हारे बारे में फैसला किया तो तुमको इन होने का था तो क्या हुआ? हम्म, you are either in और you are dead, या इन या खल्लास, कोई चॉइस नहीं। कोठारी के इन हुए बिना भी दोनों की जुगलबंदी तो बहुत तगड़ी है। हाँ वो तो है। अपनी प्रैक्टिस वो एक क्लाइंट में सिमटी बोलता है। हाँ तो फीस भी इस हिसाब से ज़्यादा मिलती होगी, जाहिर है। कितनी रकम मुझे मालूम नहीं, लेकिन लाखों में होगी। दस बारह लाख सालाना से कम तो क्या होगी? हाँ, और इससे कम भी क्या होगी?
देखो, मुझे नहीं मालूम उसकी फ़ीस क्या है, लेकिन लाखों में तो होगी। दस बारह लाख सालाना से कम तो क्या ही होगी, या इससे भी बहुत ज़्यादा हो सकती है। पर वो अकेला आदमी इतने पैसे से क्या करता होगा? हैश करता होगा। कैसे? मैंने तो कभी उसे पैसा उड़ाते नहीं देखा। तुमने नहीं देखा ना? तुम क्या हर वक्त उसके साथ होते हो? जुआ तो नहीं खेलता? नहीं, जुए में ना उसकी रुचि है और ना ही उसके पास टाइम। हम्म अच्छा एक बात बताओ, तुमने मेरे बाबत कैसे जाना? क्या यही कि मैं सदा के धंधे में शरीक हो चुका हूँ? तुम्हारी ज़बान में उसकी लॉज का चार्टर्ड मेंबर बन चुका हूँ? अच्छा वो सदा से मैंने पूछा। श्यामली सावंत की वजह से। सिंगला को जैसे सांप सूख गया। फिर श्यामली सावंत? जब इंस्पेक्टर मनोहर पावटे तुम्हारी एलिबाई चेक करने के लिए मेरे और कोठारी के पास पहुंचा था, मैं तभी समझ गई थी कि तुम मेरे हस्बैंड की कलाकारिता के शिकार हो चुके हो। ऊपर से मैं श्यामली सावंत को जानती थी। कैसे जानती थी? सदा ने तुम्हें बताया नहीं होगा कि वो एरे गहरे को ड्रग्स मुहैया नहीं कराता। उसकी स्पेशल क्लाइंट है। हर क्लाइंट की पहले स्क्रीनिंग होती है और उस स्क्रीनिंग में मेरा भी दखल होता है। एकता नगर में रहती उस कलाकार लड़की को मैंने स्क्रीन किया था। सदा का क्लाइंट बनने के लिए पास किया था। गोल्डी, जब मुझे पता लगा था कि वो लड़की तुम्हारे फ्लैट में मरी पड़ी पाई गई, तो मैं तभी समझ गई थी कि मेरा हस्बैंड डॉक्टर देश पांडे की जगह लेने के लिए तुम्हें चुन चुका था। कमाल है, उसका यही स्टाइल है काम करने का। पहले मजबूर करता है, फिर मजबूरी का फ़ायदा उठाता है। मैंने उससे उस बाबत सवाल किया, उसने सब बता दिया। मैं उसकी बात ना मानता ना, उसकी पेशकश को कबूल ना करता तो तो मैं यही कहती कि मैं तुम्हारी याद में आंसू बहाती कि बहुत सी खूबियाँ थी तुम में और बहुत सी खूबियाँ थी मरने वाले में। सिंगला के शरीर ने जोर से झुरझुरी ली। उसने अपने सारे राज तुम्हारे पर फाश कर दिए थे, तो क्या तुम्हारा इनकार सुनने के लिए? फिर भी इनकार करते तो कैसे वो तुम्हें ज़िंदा छोड़ दे, देना अफोर्ड कर सकता था? वो यूँ पिघलने वाला होता तो क्या इतने सालों से इतना खुफिया तरीके से उसका धंधा चलता रहता? जिस शख्स को वो अपनी तरफ देखना चाहता है या उसका राजदा होता है या फिर होता ही नहीं। यकीन नहीं आता, किसी फिल्म की कहानी से जान पड़ती है। तुम खामों ही मुझे डरा रही हो, मेरी टांग तो नहीं खींच रही? काश ऐसा होता। एकाएक उसने एक सांस में अपना गिलास खाली किया। सिंगला के हाथ से उसका आधा भरा गिलास निकाला, उसे भी अपने हलक में उंडेला। तौलिया को अपने वश पर बंधी गांठ खोली और उस पर ढेर हो गई। वो लता की तरह उसे लिपट गई और उसके चेहरों पर चुम्बनों की बौछार करने लगी। लेकिन उस घड़ी सिंगला का मन उन बातों में नहीं था। उसे अभी भी यकीन नहीं आ रहा था कि वो पुणेकर की बात ना मानता तो वो जहन्नुम रसीद हो चुका होता।
कहाँ हो? वो शिकायत भरे लहजे से बोली। और मैं इनकार करता तो वो खुद मेरी लाश गिरा देता। जब हुक्म बरदार मौजूद हों तो ऐसा कोई काम वो खुद क्यों करेगा? हो हो, लगता है अपने डिमोलिशन स्क्वाड के बारे में उसने तुम्हें कुछ नहीं बताया। Demolition squad? हाँ, उसने पंखे से झूलती दूसरी बीवी की लाश का तसव्वुर किया। या बताया होगा, हिंट तो ज़रूर दिया होगा, लेकिन तुम्हें यकीन नहीं आया होगा। तो बहुत आदमी उसके लिए काम करते हैं। हाँ, लेकिन दिखता तो नहीं। अब पड़ेगा ना तुम्हें मालूम, अब तुम खुद भी उसके आदमी जो ठहरे। मैं उसका मुलाजिम नहीं। <laughs> दिल को बहलाने के लिए डॉक्टर साहब अच्छा ख्याल है। क्या करता है उसका डिमोलिशन स्क्वाड? शूट कर देता है? नहीं, स्टाइल से किया जाता है ये काम। लोग बाग बाथरूम में फिसल जाते हैं, गर्दन तोड़ बैठते हैं, एकाएक चक्कर आ जाता है तो लोकल से गिर जाते हैं, रोड एक्सीडेंट का शिकार हो जाते हैं, या फिर पंखे से लटक कर खुदकुशी कर लेते हैं। हाँ वो भी, राहजनी और बटमारी भी आम है ना मुंबई शहर में। अंगूठी, घड़ी, चैन, मोबाइल, बटवा, ये सब अंदर, दम बाहर, और लाश गटर में या किसी पार्क के किसी अंधेरे कोने में या समंदर में। बहुत वैरायटी है मौत के व्यापार में। और नशे का ओवरडोज भूल गई? हाँ वो भी, भगवान बेचारी की आत्मा को शांति दे। सिंगला खामोश रहा। सदा का डिमोलिशन स्क्वाड और पता नहीं ऐसे कितने तरीके जानता है, लेकिन मजाल है किसी में मर्डर जैसा नामुराद लफ्ज़ आ जाए। मुझे नहीं मालूम था कि पुणे का इतना गुणी, इतना कर्तव्य, इतना पहुंचा हुआ महंत था। वांदा नहीं, अब वो काम करो जिसकी बाबत तुम्हें सब मालूम है। सिंगला की भवें उठी। जवान, ऐसे पेश आकर दिखाओ जैसे आशिक माशूक से पेश आता है। वो काम करो जिससे औरतें हाय मैं मर गई कि दुहाई देती हैं लेकिन मरती कोई नहीं। सिंगला ने आदेश का पालन किया। एक घंटे बाद वो अंधेरे में आजू बाजू लेटे हुए थे। यकीन नहीं आता, सिंगला बड़बड़ाता हुआ सा बोला कि मेरा इनकार मेरी मौत का सबब बन सकता था। मेरे को तो अभी मार ही डाला था और खुद मरने से डरते हो। मजाक मत करो। तो क्या करूं? तुम अपनी चॉइस बताते हो या मुझे जो सूझे वो करूं? अरे बोला ना मजाक मत करो। तो संजीदा बात ये है डॉक्टर साहब कि इनकार ना करके मरने से तो बच गए हो, लेकिन उस लफड़े से नहीं बच सकते हो जिसमें कि गहरी पैठ भी बना चुके हो। अब बाकी की तुम्हारी ज़िंदगी ऐसे ही कटेगी। सदानंद पुणेकर का हुक्का भरते। हो नो, ओह यस, तो ये था बड़ा लफड़ा जिसमें मैं फंसा था, तुम्हें जिसकी खबर थी, और तुमने मुझे वार्न नहीं किया? नहीं, क्योंकि वार्निंग तुम्हारा नुकसान ही करती। आज यहाँ एक रात का कुल जमा कितना खर्चा होगा? दस बारह नहीं पंद्रह पंद्रह हज़ार रुपये। सदा को हाँ बोलने से पहले रखे थे तुम्हारे पास? वो लफड़ा कबूल ना किया होता तो आज की तफरी के जिक्र से ही कहीं जाकर छुप गए होते।
तुम मेरी मजबूरी की खिल्ली उड़ा रही हो? अब कहाँ हो तुम मजबूर? अब तो तुम मेरी जैसी दस को ऐसी तफरी कराने की हैसियत रखते हो। तुम्हारे अलावा मैं किसी का ख्याल भी नहीं कर सकता। हाय जय नसीब। डॉक्टर देश पांडे का भी यही रोल था, उसके सामने भी यही फंदे थे। फिर वो कैसे बच निकला? सत्तर का हो गया था, ऊपर से मुंबई नहीं इंडिया ही छोड़कर जा रहा था। कनाडा बैठा वो सदा के लिए कोई ख़तरा नहीं बन सकता था। और फिर भी वो अगर कोई श्यानपंती करने की कोशिश करता तो एक्सीडेंट कराने के लिए कनाडा भी कोई ख़ास दूर तो है नहीं। वजह यही है कि बहुत बूढ़ा हो गया था और अपनी ज़िंदगी के आखिरी दिन अपनी औलाद के साथ गुजारना चाहता था। अच्छा, और क्या वजह होगी? तजुर्बेकार आदमी बताया जाता है, शायद इल्हाम हो गया हो कि जहाज़ डूबने वाला था। सदा का जहाज़? हाँ, जहाज़ डूब रहा हो तो चूहे भागने ही लगते हैं। नमिता ने कई क्षण उस बात पर विचार किया। हाँ, हो सकता है। हो सकता है। क्या डूबते जहाज़ की खबर पुणेकर को नहीं होगी? हो सकती है। अच्छा, जरा खुलासा करके बात करो। तुम्हें मालूम है हर मंगल, शुक्र और इतवार को ही शाम को वो कहीं जाता है। हाँ, कैसे मालूम? मैंने खुद ऑब्जर्व किया। तुमने मेरी ऑब्जर्वेशन को कंफर्म किया, कोठारी ने भी कंफर्म किया। कहाँ जाता है? मालूम नहीं। तुमसे पूछा तो था लेकिन तुमने टाल दिया। कोठारी से पूछा था, उसने टाल दिया। और तुमने खुद जाने की कोशिश नहीं की? क्या कोशिश करता? अरे और नहीं तो सदा से ही पूछते। अब तो तुम उसके करीबी हो, पूछ सकते थे। पूछ तो सकता था, लेकिन जवाब मिलने की क्या गारंटी थी? और मिलता भी तो क्या गारंटी थी कि वो सही जवाब था? वो झूठ क्यों बोलेगा? भाई मुझे नहीं मालूम, लेकिन जो शख्स एक बात पर झूठ बोल सकता है वो किसी पर भी झूठ बोल सकता है। किस बात पर झूठ बोला उसने? तुम्हारी बात पर बोला तुम उसकी बीवी हो और बस कुछ नहीं। बोला कि तुम उसके नारकोटिक्स बिजनेस की बात बात कुछ जानती नहीं हो। तब भी मुझे लगा कि तुम सब कुछ जानती हो। हाँ, तुम खुद कहती हो कि नारकोटिक्स की सेल के लिए तुम ग्राहकों की स्क्रीनिंग करती हो, फिर क्या ये मुमकिन है कि उसके बिजनेस की तुम्हें कोई जानकारी ना हो? वो फिर हंसी। इसलिए मुझे यकीन है कि ये भी जानती हो कि हफ्ते में तीन दिन शाम को वो कहाँ जाता है। जानती हो? हाँ, लेकिन वो नहीं जानता कि मैं जानती हूँ। वही मैं सब कुछ जानती हूँ, लेकिन काफ़ी कुछ नहीं भी जानती। और जो जानती हूँ उसमें कुछ बातें ऐसी हैं जो खुद उसने मुझे बताई और कुछ ऐसी हैं जो मैंने भापी। हफ्ते में तीन दिन वो कहाँ जाता है ये दूसरी किस्म की बात है। कहाँ जाता है? माटुंगा वेस्ट। वहाँ कहाँ? होटल महामाया, जो कि वहाँ दामले रोड पर है। उस होटल के फर्स्ट फ्लोर का एक स्वीट, स्वीट नंबर 102, सालों से उसके लिए बुक है। बिजनेस के लिए जाता है। हफ्ते में तीन बार फिक्स टाइम पर वो वहाँ पहुँचता है, फिक्स टाइम रुकता है, फिक्स टाइम पर वापस लौटता है। वो खुद वक्त की इतनी पाबंदी बरतता है, इसलिए वहाँ आने वाले से वक्त की पूरी पाबंदी की उम्मीद करता है।
आने वाला कौन? उसकी किसी नाइट क्लब का मैनेजर? उसकी पंद्रह नाइट क्लब है, लेकिन एक बार में एक मैनेजर को ही वहाँ आने का बोला जाता है। पंद्रहवा मैनेजर वहाँ हाजिर भर चुकता है तो फिर पहले की बारी आती है। उसके स्वीट की पोजीशन ऐसी है कि उस तक लॉबी से, रिसेप्शन से गुजरे बिना भी पहुँचा जा सकता है। होटल के बाजू में एक गली है जिसमें होटल का एक दरवाज़ा खुलता है। उस दरवाजे से आगे एक लंबा गलियारा है जिसके एक बाजू होटल का फ्रंट है, यानी कि रिसेप्शन एरिया है, और दूसरे बाजू सीढ़ियाँ हैं जो सीधे ऊपर स्वीट नंबर 102 के सामने जाकर ख़त्म होती हैं। उन लोगों की आवाजाही उधर से होती है? हाँ, लेकिन लॉबी से भी हो तो कोई वांदा नहीं। कोई देखेगा तो उसे रिस्पेक्टेबल बिजनेस एग्जीक्यूटिव ही समझेगा ना। हम्म। अपने निर्धारित समय पर बढ़िया सूट पहने, हाथ में उम्दा ब्रीफकेस थामे सदा वहाँ पहुँचता है और अपने स्वीट में मुकाम पाता है। उसके पाँच मिनट बाद वैसे ही बढ़िया सूट पहने, हाथ में उम्दा ब्रीफकेस थामे उनकी किसी नाइट क्लब का मैनेजर वहाँ पहुँचता है। सदा के ब्रीफकेस में नारकोटिक्स की, हेरोइन की या जैसी भी ज़रूरत उसके मैनेजर ने जाहिर की हो, सप्लाई होती है, जो खुदरा सेल के काबिल छोटे छोटे पैकेट्स में होती है। मैनेजर के ब्रीफकेस में उसको पिछले फेरे पर हासिल हुई नारकोटिक सप्लाई की सेल से कलेक्ट किया गया कैश होता है। दोनों बैठ कर हिसाब मिलाते हैं, कैश गिनते हैं, फिर कैश सदा के ब्रीफकेस में पहुंच जाता है और नारकोटिक्स की नई खेप मैनेजर के हवाले हो जाती है। उसके बाद मैनेजर वहाँ से रुखसत हो जाता है। पाँच मिनट बाद सदा स्वीट को लॉक करता है और वो भी वहाँ से चला जाता है। गोल्डी, ये है उसकी हफ्ते में तीन दिन की ना टल सकने वाली मसरूफियत की कहानी। ओह, तो इस शेड्यूल में कभी कोई विघ्न नहीं आता? वो मुंबई में ना हो तो आया ना, वरना नहीं आया। एक बार आया, छः महीने पहले, बस सिर्फ एक बार तब आया जबकि उसकी खंडाला वाली नाइट क्लब का मैनेजर, नाम शरद शिराली, उम्र पचास एक साल, अपना शेड्यूल विजिट पर वहाँ ना पहुँचा। क्यों नहीं पहुँचा? लालच ने जकड़ लिया या रकम लेकर खिसक गया? सदा की किसी क्लब के किसी मैनेजर की ऐसी मजाल नहीं हो सकती। गिरफ्तार हो गया था। मुंबई में दाखिल होते ही लोकल पुलिस ने दबोच लिया। नोटों से भरे ब्रीफकेस के साथ? नहीं भाई, कोई मैनेजर कभी कैश अपने साथ लेकर नहीं चलता, उसके लिए कुरियर होता है। वो ब्रीफकेस माटुंगा पहुंचने के बाद ही उसके कब्ज़े में आता है। तो उस पर एक सालों पुराना, पंद्रह साल से भी ज़्यादा पुराना केस था, जिसके सिलसिले में पुलिस को अभी उसकी तलाश थी। कोई कत्ल का केस था। कई साल पहले दो जनों ने एक डिपार्टमेंट स्टोर को लूटने की कोशिश की थी, जिसमें कि एक सिक्योरिटी गार्ड ने उन दोनों में से एक को मार गिराया था और दूसरे ने गार्ड को शूट कर दिया था और फरार हो गया था। जो फरार हो गया था ना, वो शरद शिराली था, एक फरार मुजरिम प्राणीकर का क्लब मैनेजर।
शरद शिराली का नाम ना कभी डिपार्टमेंट स्टोर के होल्ड अप से जुड़ा था, न सिक्योरिटी गार्ड के कत्ल से जुड़ा था। उसकी कभी शिनाख्त नहीं हो सकती हो सकी थी। उसको होल्ड अप के वक्त या शूटअप के वक्त देखा होने का दावा करने वाला कोई गवाह नहीं था। उस सिलसिले में उससे कभी कोई पूछताछ तक भी नहीं हुई। पुलिस को असल मुजरिम की बाबत कोई अंदाज़ा नहीं था, क्योंकि उसका जोड़ीदार मारा गया था और जिस सिक्योरिटी गार्ड से उसका आमना सामना हुआ था वो ज़िंदा रहता तो चश्मदीद बनता, लेकिन वो भी मारा गया था। फिर भी उस क्राइम के लिए पुलिस ने शिराली को गिरफ्तार कर लिया। हाँ, क्यों भला, है ना जी बात? शिराली ने अपने कारनामे की बाबत किसी के आगे मुंह फाड़ा होगा? कभी नहीं, इतने सालों में कभी नहीं, सिवाय सदा के। क्या उसने पुणेकर के आगे कबूल किया कि उसे होल्डअप में और शूटिंग में वो शामिल था? हाँ, कब और क्यों? क्योंकि ऐसा ज़रूरी था। पुणेकर के लिए काम करने वाले को सब कुछ साफ साफ बोलना पड़ता है। जब शिराली खंडाला वाली क्लब का मैनेजर नियुक्त किया गया तो इन गुड फेथ उसने वो सारी बातें सदा को बताई थी। ओह, और गिरफ्तारी के बाद अपने वकील को बताया था कि उसके एम्प्लॉयर सदानंद पुणेकर के अलावा असलियत से कोई भी वाकिफ़ नहीं था। तो पुलिस को इस बात की खबर कैसे लगी? शिराली के वकील ने भी इस बात की पड़ताल में काफ़ी जोर लगाया था। आखिरकार उसे मालूम पड़ा था कि पुलिस को इस बाबत एक गुमनाम टिप मिली थी। वकील का अंदाज़ा था कि ये काम शिराली की बीवी का था, लेकिन शिराली ने इस बात की पुरजोर मुखालफत की। उसका दावा था कि इस बाबत उसने अपनी बीवी को कभी कुछ नहीं बोला था, लेकिन वो झूठ बोलता हो सकता था। पता चलता था कि उसकी एक नौजवान लड़की से अफेयर था, जिसके हाल में ही उसकी बीवी को खबर लग गई थी। तो उसके पति की पोल पुलिस के आगे खोलकर इस बात का बदला उतारा था, टिट फॉर टैट किया था। हाँ, बहरहाल शिराली एक संगीन जुर्म के तहत गिरफ्तार हुआ था और उसकी ज़मानत भी नहीं हुई थी। गोल्डी, वो तुम्हारे डूबते जहाज़ वाली बात की तस्दीक मैंने इसी वजह से की थी। हम्म, और शिराली का वकील कौन था? अपना कोठारी? अरे नहीं, शिराली को वकील सदा नहीं मुहैया कराया था, लेकिन वो कोठारी नहीं था, लेकिन था काबिल, काबिल और मशहूर, अजीम सैफ़ी। वो वो तो बहुत बड़ा वकील है। अब जब दखल सदा का हो तो क्या छोटा वकील और क्या छोटे मोटे काम। लिहाजा एडवोकेट अजीम सैफ़ी भी पुणेकर की कठपुतली है। शायद हो, शायद ना हो, है तो खास समझ लो कि उसकी भी सदा ने कोई कमज़ोरी पकड़ी होगी, कोई दुखती रख थामी होगी। ठीक। वैसे सैफ़ी कहता है कि शिराली के खिलाफ कोई मजबूत केस नहीं है और गारंटी करता है कि देर सवेर वो उसे रिहा करा लेगा। तो फिर इतना बड़ा वकील उसकी ज़मानत क्यों ना करा सका? गिरफ्तारी ही क्यों हो गई? सोचो। पुणेकर को कोई अंदेशा शिराली की वजह से कहीं कोई पंगा, कोई लोचा?
तुम्हारा अंदाज़ा वाला, तुम्हारा अंदेशे वाला अंदाज़ा ठीक है। सदा को अंदेशा है कि नारकोटिक्स प्रोक्योरमेंट के लिए विदेशों से उसका जो नेटवर्क है वो कहीं लीक कर गया है और शिराली के हत्थे कोई जानकारी चढ़ गई है। सैफ़ी को इस बात से इत्तेफाक नहीं, क्योंकि ऐसी किसी जानकारी को किसी तरीके से कैच कर पाने की ना तो शिराली की औकात है और ना ही उसमें इतना हौसला। फिर भी बाजरिया सैफ़ी सदा ने शिराली को कहलवाया था कि उसने हर हाल में अपना मुंह बंद रखना था, जिसका सिला उसे रिहाई के बाद भारी बोनस की सूरत में मिलता था। Goldie, doctor Deshpande human psychology को समझता था। उसका ख्याल था कि गिरफ्तार शिराली तक ऐसी कोई बात नहीं पहुंचाई जानी चाहिए थी। उससे तो शिराली को लगता कि उसकी मौत निश्चित थी। उसका बॉस सदानंद पुणेकर उसे ज़िंदा नहीं रहने देने वाला था। ये बात मन में बैठ जाने के बाद शिराली बहुत कुछ बक सकता था। क्या बक सकता था वो? वो खंडाला वाली क्लब से चलने वाले नारकोटिक्स के धंधे का जिक्र करता तो खुद अपनी मुश्किलें बढ़ाता। पुणेकर बड़े आराम से कह देता कि उसे ऐसे किसी धंधे की खबर नहीं थी। उस सिलसिले में उसका दगाबाज मैनेजर जो कर रहा था खुद कर रहा था। अच्छा, और सदा के फॉरेन के नेटवर्क से लीक हुई कोई जानकारी? उसके कोई सबूत थोड़े ही थे, वो तो महज एक अंदाज़ा था पुणेकर का। एक मिनट के लिए फ़र्ज़ करो कि अंदाज़ा दुरुस्त था। शिराली उस बाबत मुंह फाड़ता तो सदा का जहाज़ डूबता या ना डूबता। कभी अभी एक फटा मुंह सिलने की प्रॉब्लम थी, फिर जो कई मुंह फटते तो वो कैसे सिलते? और कुछ होता या ना होता, एक सालों से कामयाबी से चला आ रहा सेटअप तो डामाडोल हो जाता ना। स्मगलिंग का ऐसा सेटअप एक बार उखड़ जाए तो वापस जमाने में बरसों लग जाते हैं। एक क्लब बंद हो जाए तो वांदा नहीं, सप्लाई बंद हो जाने की वजह से पंद्रह की पंद्रह क्लब बंद हो जाने की नौबत आ जाए तो ये नहीं कहा जाएगा कि जहाज़ डूब रहा है, तो कहा जाएगा कि जहाज़ डूब चुका है। You have a point there. सदा इस बाबत बहुत फ़िक्रमंद है। उसने अपनी बेहतरीन आदमी सेटअप में अगर वाकई लीक हैं तो उसे तलाश करने के लिए, उसे प्लग करने के लिए परदेश भेजे हैं। बहुत जल्दी खुद वो भी थाईलैंड से लेकर यूरोप के सिरे तक अपने सारे नेटवर्क का चक्कर लगाने के लिए निकलने वाला है। लेकिन शिराली को वो फिर भी अपनी मेजर प्रॉब्लम महसूस करता है। वो जानता है मुंह बंद रखने के बारे में हुक्म उदुली हो सकती है, इसलिए उसको टपकाना ज़रूरी मानता है। शिराली को जेल में ही या जेल के कोर्ट के रास्ते में खलास करा देने की जुगत वो कर रहा है। क्या मुश्किल काम है, जेल में क्या, कोर्ट में क्या, रूट पर क्या, आए दिन कत्ल होते हैं। सदा कत्ल के खिलाफ है, वो कत्ल नहीं मांगता, एक्सीडेंट मांगता है, जिसका कि उसका डिमोलिशन स्क्वाड स्पेशलिस्ट है। जेल में एक्सीडेंट अरेंज करना कोई मुश्किल काम नहीं, लेकिन सेफ एक्सीडेंट अरेंज करने में टाइम लगता है। ये है सदानंद पुणेकर के डूबने की धमकी देते जहाज की सही तस्वीर, और ये है वो बड़ा लफड़ा तुम्हारे लिए जिसकी तरफ मेरा इशारा था। गोल्डी, सदा की शागिर्दी करने का तुमने बड़ा गलत वक्त चुना है। मैंने मैंने कहाँ चुना?
I correct my self. बदकिस्मती से बड़ा गलत वक्त तुम्हारे पल्ले पड़ा। अगर पंगा पड़ा तो बड़ा विकराल रुख अख्तियार करेगा और तुम्हें भी लपेट के रहेगा। फिर जो होगा वो तुमसे झेला नहीं जाएगा। डार्लिंग, मैं तुम्हें बहुत अच्छी तरह से जानती हूँ। ऐसे बड़े लफड़ों का मुकाबला करने की तुम्हारी ट्रेनिंग नहीं है। एक्सीडेंट का शिकार हो पाने से पहले अगर शिराली ने अपना मुंह खड़ा हो कर दिया और कुछ बक दिया तो सब कुछ उसमें लील हो जाएगा, तुम भी नहीं बच पाओगे। शिराली तो कुछ ऐसा अपना मुंह बंद रखने में कामयाब होगा, तुमसे तो एक मिनट भी मुंह बंद नहीं रखा जाएगा, क्योंकि तुम तो भद्र पुरुष हो, इसलिए सॉफ्ट टारगेट हो। सदा ने एक बहुत बड़ी गलती की कि तुम्हें एक सॉफ्ट का टारगेट को चुना। उसे अभी अपनी गलती का एहसास नहीं है, लेकिन शिराली की करतूत की वजह से आइंदा दिनों में होगा। खुद अपनी खातिर दुआ करो कि ऐसा कुछ भी ना हो। तुम मुझे कुछ ज़्यादा ही कमज़ोर शख्स साबित करने में की कोशिश कर रही हो। नहीं, तुम बहुत ताकतवर हो। तुम्हारे में उस ताकत की कोई कमी नहीं जिसकी औरत तलबगार होती है, लेकिन उस ताकत के बराबर कमी है जो सदानंद पुणेकर जैसे शख्स का मुकाबला करने के लिए दरकार होती है। हाँ, तुम भले आदमी हो। एक भला मानस एक गैंगस्टर से भिड़ेगा तो मुकाबला बराबर का नहीं होगा। क्या तुम सदा के जाल में फंसे? क्यों फंसे तुम उसके जाल में? मकड़ जाल में। अब तो वो मुझे बहुत बड़ा, बहुत ख़तरनाक मकड़ा लगता है। पर क्यों फंसे? क्योंकि मुझे भी वही बीमारी थी जो तुम्हें थी। क्या? पैसा, पैसा, पैसा। एक बीमार दूसरे बीमार से क्यों मिला? क्यों तुम मेरी ज़िंदगी में आए? मेरी मुराद आखिरकार पूरी हो गई थी। अच्छी भली ज़िंदगी कट रही थी, पैसा हासिल था, पैसा हासिल होता रहना था, एक मुश्त हासिल होके रहना था। ज़िंदगी भर एक ही सपना देखा था जो साकार हो गया था। अब अब मैं तुम्हारे सपने देखती हूँ, हर घड़ी तुम्हारी बाबत सोचती हूँ। I love you damn you. लेकिन क्यों तुम मुझे ज़िंदगी के नामुराद मोड़ पर मिले? प्रारब्ध ने मिलाया। It was destined to happen. Destiny को बदला नहीं जा सकता। नहीं बदला जा सकता। लेकिन इस हकीकत को तुम नहीं झुटला सकती कि अगर मैं कर्ज में डूबा एक मुफलिस नाकाम डॉक्टर होता तो डेस्टिनी और नो डेस्टिनी तुमने मुझे अपने करीब भी ना फटकने दिया होता। तुम सिर्फ बार बाला होती तो अपनी मिडिल क्लास मॉरलिटी का गुलाम मैं ही तुम्हारे करीब ना फटका होता। हम दो बद अखलाक लोग एक दूसरे के करीब हैं तो इसलिए क्योंकि हम दोनों एक ही थैली के चट्टे बट्टे हैं। तुम धन दीवानी और मैं कमीना धन दीवाना। बंद करो ये बकवास। Yes madam. और मुझे अपने साथ भींच लो। Yes madam. और कुछ क्षण खामोशी हो गई। उस दौरान उसकी गर्म सांसें सिंगला का सीना झुलसाती रही। वो ख़त्म हो जाए तो क्या होगा? कौन? शिराली? क्या होगा? लीक प्लग कर दिया जाएगा और धंधा पहले की तरह चलने लगेगा। मैनेजर कोई नया अपॉइंट हो जाएगा। अरे मैं शिराली की बात नहीं कर रहा। तो हे भगवान, वो अभी मर जाए, अभी का अभी मर जाए, ताकि तुम भी आज़ाद हो जाओ और मैं भी आज़ाद हो जाऊँ। गोली की तरह हम शादी कर लेंगे, हम दोनों, एक मज़े के मरीज़। डॉक्टर साहब, कोई नाम मुकर्रर करो इस मज़े का। मनीगुनिया, मालमोनिया, कैश फ्लू। हम्म, क्या कहने, तुमने तो डॉक्टर की पॉलिश उतार दी। पैसा हर मज़े की दवा होता है। पाँच करोड़ रुपया तो मुर्दे में प्राण फूंक सकता है। इतनी की तो मिनिमम गारंटी है, और जो हा ना हाथ आ जाए वो थोड़ा। ऊपर से कोई फंदा नहीं, कोई पंगा नहीं, कोई लोचा नहीं। ऊपर से हम कुछ भी करने को आज़ाद होंगे। आज की तरह छुप छुप के मिलना बीती बात हो जाएगी। और अभी हम दोनों जवान हैं, हमारे लिए नई मनमोहक उमंगे भरी ज़िंदगी की शुरुआत होगी। उसके दिए का तेल कभी भी चुक सकता है। अच्छा सपना है, लेकिन हकीकत में बदल सकता है। कैसे? सोचो। एकाएक वो उसकी बाहों की गिरफ्त से निकल गई। उसने उसकी तरफ से करवट बदल ली। नीम अंधेरे में सिंगला कुछ क्षण उसके नंगी पीठ को निहारता रहा। फिर उसकी उसने भी करवट बदल ली, जैसे यूँ उसको सोचने में सहूलियत होती। बाकी की रात उनमें कोई बात नहीं हुई, और जो बात होती वो बिना हुए भी हो रही थी। दोनों के जहनी तार एक ही खामोश लय पर झंकृत हो रहे थे। जिंदा हाथी लाख का और मुर्दा सवा लाख का। खिड़की के शीशे में से भोर का उजाला भीतर दाखिल हो रहा था, जबकि सिंगला को नींद आई। आइंदा कितने ही दिन सोते जागते, उठते बैठते, आठों पहर डॉक्टर प्रफुल्ल सिंगला के जहन में एक ही ख्याल दस्तक देता रहा, हौलनाक ख्याल। उस ख्याल को अव्यवहारिक, असंभव करार देकर वो अपने जहन के एक कोने से धकेलता था तो वो दूसरे कोने से सर उठाने लगता था। जहन के दरवाजे बंद करता था तो दिल में कुलबुलाने लगता था। उसके आगोश में मौजूद नमिता ने उसे दो टूक कहा होता कि उन दोनों की भलाई के लिए वो उसका खाविंद का कत्ल कर दे, तो वो उसे एक नापाक ख्याल करार देकर उसके सामने ही डिसमिस कर देता। लेकिन उसने तो उस बात को एक अमूर्त वस्तु के तौर पर उन दोनों के बीच में यूँ झुलता हुआ छोड़ दिया था कि वो बुखार की तरह उस पर हावी था और हावी होता चला जा रहा था। उस बात का उसके काम में दखल था, उसके आराम में दखल था, उसकी तफरी में दखल था, उसकी होशमंदी पर कब्जा था, उसकी नींद पर कब्जा था, यहाँ तक कि उसकी सेक्स लाइफ पर भी कब्जा था। उस दौरान नमिता से तन्हा मिलने के उसने कई दाव लगे, लेकिन हर बार उसने महसूस किया, भारी शर्मिंदगी के एहसास के साथ महसूस किया कि वो तो अपना सारा पुरुषत्व ही खो बैठा था। अपनी इस हाल से वो चिढ़ता था, कुड़ता था। नमिता हमदर्दी दिखाती थी या अंडरस्टैंडिंग जाहिर करती थी तो वो और ज़्यादा भुनभुनाता था। हालात इस हद तक बेकाबू हुए थे कि उसे विस्की का नशा नहीं होता था। कई बार सोने के लिए उसे नींद की गोली खानी पड़ती थी। वो शीशे में अपनी सूरत देखता तो उसे उस पर उजड़ापन काबिज होता दिखाई देता था और आंखों में एक वहशत सी मुकाम पाई जान पड़ती थी। डॉक्टर था फिर भी त्रस्त था कि वो तो साइकियाट्रिक केस बनता जा रहा था।
कोई दीवाना, कोई सरफिरा ही तो कत्ल का ख्याल कर सकता था। कैसे एक संभ्रांत व्यक्ति, एक नेक शहरी, एक मुअज़्ज़िज़ डॉक्टर एक ख़तरनाक जुर्म के कंट्रीब्यूटर बन सकता था? एक क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी में शिकार हो सकता था? डॉक्टर प्रफुल्ल सिंगला एमएस उर्फ बेवकार कातिल उर्फ गटर का कीड़ा। तौबा, क्या तरीका था उस जला जल से निकाल पाने का। लेकिन उससे ज़्यादा अहम सवाल ये था कि क्या वो निजात पाना चाहता था। फिर एक सोमवार को एक बजे से ज़रा पहले फ़ोन की घंटी बजी। लाइन पर सदानंद पुणेकर था। डॉक्टर साहब कैसे हो भाई? जी बढ़िया। ग्रांट रोड आ सकता है? आ, आपके ऑफिस में? हाँ, और कहाँ? ढाई बजे। जी ठीक है, मैं आता हूँ। और लाइन कट गई। निर्धारित समय पर वो उसके ऑफिस में उसके सामने मौजूद था, बंदर की तरह मदारी के डुगडुगी बजाने के इंतज़ार में। कैसा है डॉक्टर साहब? वो मुस्कुराता हुआ बोला। बढ़िया, आप कैसे हैं? इधर भी सब एन फिट है। फिर तो शुक्र है। इसलिए कह रहे हो कि क्योंकि मैंने टीएमटी को नज़रअंदाज किया, शुगर और कोलेस्ट्रॉल टेस्ट कराने भी नहीं गया। हाँ, जाना तो चाहिए था आपको, अपने डॉक्टर की सलाह नहीं मानेंगे तो। ठीक है ठीक है, लेकिन ज़रूरी काम आ जाते हैं ना। ज़िंदगी के झंझट झमेले कभी किसी के ख़त्म हुए हैं? बराबर बोला, इसी वास्ते मेरे को लॉन्ग वेकेशन पर जाने का है। That's very good. कब जाने का इरादा है? फरवरी में। पहले को पहले को ही निकाल लेने का है। बढ़िया। सिगार पियोगे? नहीं। क्यों? वो मूड नहीं है। क्या हुआ मूड को? आप ऐसे ही जाने दीजिए। और दोनों ने सिगार सुलगाए। उसने एक लंबा कश लगाया, ढेर सारा धुआं उगला और फिर बोला, पासपोर्ट है? क्या? किधर ध्यान है? वो पासपोर्ट पासपोर्ट निकाला आपने? नहीं। तो आप बाहर कैसे जाएंगे? वांदा नहीं, आजकल पासपोर्ट की तत्काल सेवा है, बन जाएगा। लेकिन किस लिए? लॉन्ग वेकेशन पर जाने के लिए। और किस लिए? आ, आप मुझे वेकेशन पर अपने साथ ले जाना चाहते हैं? हाँ, पहली फरवरी को निकल लेने का। पहला पड़ाव थाईलैंड, फिर Laos, Hong Kong, Rome, Switzerland, Paris, London वगैरह। लौटने में डेढ़ महीना लग जाएगा, ज़्यादा टाइम भी लग सकता है, लेकिन दो महीने से ज़्यादा नहीं। मेरे को हेल्थ प्रॉब्लम, तो मेरे डॉक्टर साथ रहना ज़रूरी। क्या? लेकिन वो इधर मेरी प्रैक्टिस? कुछ नहीं होगा उसको, सबको बोल देना दो महीने की गैर हाजिरी की बाबत। पीछे अपनी जगह किसी डॉक्टर को टेम्प्रेरी तौर पर बिठा के जाना। मुझे मालूम सब डॉक्टर ऐसा करते। प्रॉब्लम किधर? मेरा काम सिर्फ आपकी हेल्थ का ख्याल रखना होगा। एक आध काम और भी निकल सकता है, लेकिन उसकी बाबत जब नौबत आएगी तो मालूम पड़ेगा।
किस किस्म का काम? किस्म भी नौबत आने पर मालूम पड़ेगी। उफ, अभी क्या मुसीबत गले पड़ने वाली थी। इस वक्फे के दौरान तुम्हारा तमाम खर्चा पानी मेरी तरफ से होगा। तुम्हारी हैसियत मेरे ख़ास मेहमान जैसी होगी। ऊपर से करारी फीस भी मिलेगी। आ, कि, कितनी? बोला ना करारी, किसी भी गज से नाप के देख लेना। लेकिन वो मैं कैसे जा सकता हूँ, यहाँ मेरी अपनी जिम्मेदारियाँ हैं, मेरी अपना लाइफ है। डॉक्टर साहब, तुम्हारी मेरे लिए भी तो कोई जिम्मेदारी है। जहाँ तक मैं समझता हूँ मेरे लिए जिम्मेदारी पहले, सबसे पहले। सिंगला को उसका स्वर अचानक हिंसक होता लगा। और तुम समझते हो तुम्हारी अपनी कोई लाइफ है तो तुम्हारी सोच में लोचा है। अब तो उसे बिल्कुल ही एहसास हो गया कि इनकार करना और खुदकुशी करना एक ही बात थी। उसका जी चाहा कि वो उठे, मेज की परली तरफ पहुंची, उसे गर्दन से थाम कर कुर्सी पर से उठाकर फर्श पर गिराया और उसे अपने जूतों से रौंद दे, जो कि खुदकुशी का ही एक तरीका होता। आ, मैं तो आपका ज़र खरीद गुलाम हूँ सर। अरे नहीं भाई, आजिज़ हो, करीबी हो, तो फिर ऐसी बात कहने का क्या मतलब? अक्लमंद को इशारा तो छोड़ना पड़ता है ना। अभी बोले तो डॉक्टर साहब है ना अक्लमंद। इशारे ना कीजिए, साफ बोलिए क्या कहना चाहते हैं। तुम फौजी हो, फौज में भर्ती हो, मैं तुम्हारा कमांडेड ऑफिसर हूँ, जिससे तुम बाहर जाओगे तो वार फ्रंट पर हुए शहीद का दर्जा पाओगे। फौज के नियम हैं, डिसिप्लिन तोड़ोगे तो कोर्ट मार्शल हो जाएगा। इसलिए अच्छे फौजी बनो, जो हुक्म मिले उस पर अमल करो, हर वीरता चक्र और तोपों की सलामी का इंतज़ार करो। इसी बात का अनुवाद करके इसे हिंदुस्तानी में कहें तो तो सुन लो, तुम मेरे काम के आदमी हो, मेरा फैसला है, इसलिए मेरी छत्र छाया में हो। मैं बड़ का पेड़ हूँ और अपने काम के आदमियों को घनी और ठंडी छाया देता हूँ। तुम फिर हिंदुस्तानी अनुवाद की मांग करोगे तो बोले तो माला माल कर दूँगा। कितना माला माल? हम्म, ये सुर ठीक है, अब सही जबान बोले, वो ज़बान बोले जो मुझे पसंद आती है और जिसे मैं जल्दी समझता हूँ। कोई और ज़बान बोलकर तुमने तो मुझे फ़िक्र में डाल दिया था। मेरे साथ परदेश जाने के एवज में तुम्हें दस लाख रुपए एक्स्ट्रा मिलेंगे और खर्च एक काले पैसे का नहीं होगा। जो चाहोगे बिना किसी एहसान नवाजिश के फ्री पाओगे। ये तो हुई तुम्हारी एक्स्ट्रा फीस की, एक्स्ट्रा कमाई की बात। मेरे साथ एक साल तुमने मुस्तैद फौजी की तरह काट लिया तो अगले साल तुम्हारी सालाना फीस डबल हो जाएगी और ऐसे ही बढ़ती जाएगी, बशर्ते तुम्हारी वफादारी की बाबत मेरा ख्याल ना बदले। चंद ही सालों में तुम्हारी हैसियत वो होगी जो बड़ी कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की जगह पाने वाले डायरेक्टर की होती है। आई बात समझ में?
हाँ हाँ आ गई। समझ के कैसा लग रहा है? अच्छा, बहुत अच्छा। हम्म, कोई एडवांस जाते हो? नहीं। और पासपोर्ट का क्या करोगे? जी वो कल सुबह पहला काम पासपोर्ट ऑफिस में अर्जी दाखिल करने का करूँगा। हम्म, तत्काल सेवा के तहत। जी हाँ। शाबाश। सिंगला उठ खड़ा हुआ। पुणेकर भी उठा। उसने बड़ी गर्मजोशी से अपने ट्रेनी जमहूरियत से हाथ मिलाया। आजकल नमिता से काफ़ी मुलाकातें हो रही हैं तुम्हारी। सिंगला यूं हकबकाया जैसे चोरी करता पकड़ा गया हो। उसने गौर से पुणेकर के चेहरे की तरफ देखा, लेकिन वहाँ से कुछ पढ़ पाने में कामयाब नहीं हो सका। हाँ, हाँ। क्यों? जी खैरियत तो है ना, कोई प्रॉब्लम तो नहीं उसे? आपका मतलब है मेडिकल प्रॉब्लम? नहीं, कोई नहीं, तंदुरुस्त है वो हर तरीके से। आपका इशारा किसी खास अलामत की तरफ है? नहीं, वो मैंने उसका कोई मेडिकल एग्जामिनेशन नहीं किया, ना उसने मुझे कभी ऐसा बोला और ना कभी कोई अलामत बयान की। हम्म, अगर आपका इशारा प्रेगनेंसी की तरफ है तो? नहीं, उसकी तरफ नहीं है। आ, गुस्ताखी माफ़, तीन साल हो गए आपकी शादी को इतने अरसे में। प्रेग्नेंट होने में, बच्चा पैदा करने में हसीन औरतों का कचरा हो जाता, मेरे को कचरा किधर मांगता। ओह, उसे कुछ नहीं होना चाहिए। इतनी प्राइम प्रॉपर्टी को कुछ होने का मतलब? Prime property? हाँ, बढ़िया है ना मेरी बीवी। आ, जी आ, तो जी ललचाता होगा, मुझे किस्मत पर रश आता होगा। नहीं हंसी तो कोई बात नहीं, हो भी तो क्या है। मुझे मालूम है तुम बहुत काबिल आदमी हो, काबिल और दुनियादारी में बहुत ईमानदार हो, इसलिए खबरदार रहने का। जी कोठारी से, कपिल कोठारी से, अपने वकील साहब से। ओह, सिंगला ने चैन की सांस ली। हसद एक नामुराद जज्बा है, जो इसके हवाले होते हैं ना वो खुद जहर खाते हैं और दूसरों के मरने की उम्मीद करते हैं। जो दूसरे की टांग टूटने की दुआ ये सोचकर करते हैं कि यूँ खुद बेहतर चलने लगेंगे। दूसरा कौन? पूछो दूसरा कौन? जी दूसरा कौन? हस्बैंड, खाविंद, पति, कुछ समझे? नहीं। सोचना इस बाबत, समझ जाओगे। अब निकलो। सिंगला वहाँ से रुखसत हुआ। उस रोज़ किसी भी काम में उसका मन ना लगा। पुणेकर ने हर बात स्वाभाविक तौर पर कही थी, लेकिन उसे लगता था कि हर बात में कोई मतलब छुपा था, हर बात पर रहस्य का पर्दा पड़ा था। अपनी बीवी के संदर्भ में कोठारी से खुद खबरदार होने की जगह वो उसे क्यों खबरदार कर रहा था? हसद का मारा कौन था उसकी निगाह में, कोठारी या सिंगला? क्या वो समझता था कि बीवी को हासिल करने के लिए कोई खाविंद को रास्ते से हटाने का सपना देख रहा था? कोई कौन? खुद वो डॉक्टर प्रफुल्ल सिंगला? भले ही वो सपना देखने की वजह जुदा थी, क्योंकि बीवी तो उसे वैसे ही हासिल थी, स्थायी रूप से हा, हासिल करने के लिए।
हर पल, हर क्षण पकड़े जाने का सर पर मंडराता खतरा हमेशा के लिए टालने के लिए? क्या पुणेकर वाकई इतना काइया था कि उड़ते पंछी के पर पहचान सकता था? था ही नहीं, वरना जिस मुकाम पर था उस पर क्यों कर पहुंचा होता? ऐसे शख्स की बीवी से अफेयर अपनी मौत बुलाना नहीं था तो और क्या था? भले ही बीवी कहती थी कि बेवफाई के महकमे में उसे अभयदान हासिल था। आंखों देखी मक्खी कौन निकलता था? मक्खी? डॉक्टर सिंगला या एडवोकेट कोठारी? उसने कोई हिंट दिया था तो कोठारी की बाबत दिया था। उसकी, सिंगला की बाबत उसने कुछ नहीं कहा था। क्या वो हिंट सिंगला के उस वहम की तस्दीक था कि कोठारी और नमिता के बीच कुछ था? पुणे का ऐसा समझता था तो ये बात सिंगला के हक में थी। उसका खुद का अफेयर इसी वजह से छुपा रह सकता था कि उसकी तरफ पुणेकर की तवज्जो नहीं थी। उसकी तवज्जो थी तो कोठारी की तरफ थी। असल में कोई बात थी ही नहीं। उसने खामों खां उसके साथ चूहे बिल्ली का खेल खेला था, उसे दहशत में डाला था, अपनी ताकत दिखाई थी। कत्ल का कीड़ा फिर उसके जहन में रहेगा। वो पढ़ा लिखा आदमी था, इतना बराबर समझता था कि कत्ल करना कोई मुश्किल काम नहीं होता था। कत्ल करके बच निकलना मुश्किल काम होता था। जान देकर जान ली तो क्या ली, कर्तव्य तो तब था कि दूसरा जान से जाए और खुद पर हर्फ भी ना आए। ऐसा कैसे हो सकता था? हो सकता था, वो ऐसा कैसे कर सकता था? नमिता ने जब उसे पुणेकर की होटल महामाया वाली रूटीन की बाबत बताया था तो एक आइडिया उसके जहन में आया था, लेकिन उसने नमिता से उसका कोई जिक्र नहीं किया था। बहरहाल एक बात तो वो तभी समझ गया था कि इतनी ग्राफिक डिटेल में उसने पुणेकर की रूटीन का जिक्र इसलिए किया था कि उसी से अपने मकसद के लिए उस रूटीन को कैश करने का कोई तरीका सिंगला को सूझता, या जो नमिता को सूझ चुका था वो उसे भी सूझता। कत्ल के मामले में वो अपने आप को बड़ी नाजुक स्थिति में पाता था। वो पुणेकर का डॉक्टर था, सौ तरीकों से उसका जीवन लीला समाप्त कर सकता था, लेकिन वो बीवी का यार भी था। खाविंद की मौत की सूरत में बीवी को पाँच करोड़ की विपुल धनराशि की स्वामिनी बनने का मौका मिलने वाला था। ये इक्वेशन अगर उजागर हो जाती तो मरने वाले के डॉक्टर पर सर्च लाइट जैसा फोकस बन के रहता। फिर ये बात खुल के ही रहती कि उसने अपनी मेडिकल स्किल और नॉलेज को कत्ल का हथियार बनाया था और फिर उसका मुकाम पहले जेल, फिर फांसी का फंदा होता। तो तो ये कि कत्ल ऐसा बेहुदा, वाहियात, बदतर तरीके से होना चाहिए था जिसमें आला सोच का या नफासत का कोई रोल ना हो। वो गैंग किलिंग लगे, अंडरवर्ल्ड राइवलरी का नतीजा लगे कि दुबई के भाई लोगों की वजह से मुंबई में आम होता है ये सब। वो प्रेम प्रसंग से पनपा क्राइम लगने की जगह किसी नौ सीखे का अध कचरा काम लगे या मवालियों का ब्रांडेड ट्रेडमार्क खून खराबा लगे, नाकाम वसूली का नतीजा लगे।
डॉक्टर तो डॉक्टरों वाला हथियार इस्तेमाल करता, जैसे कि कोई जानलेवा इंजेक्शन, कोई तुरंत असरकारक जहर या दिल की धड़कन यूँ जबरन रोकने की कोई प्रक्रिया के शिकार को स्वाभाविक दिल का दौरा पड़ा लगे। नहीं, अपनी मेडिकल नॉलेज को हथियार बनाना गलत था। मवालियों के हथियार को ही अपनाना ठीक था। मवालियों का हथियार? चप्पल, चक्री, झाड़ू, कैसेट। उसने एक मवाली पेशेंट ने ही उसे बताया था कि अंडरवर्ल्ड की ज़बान में चप्पल नाइन एम एम की पिस्तौल को बोलते थे, चक्री रिवॉल्वर को बोलते थे, ए फोर्टी सेवन झाड़ू कहलाती थी और आम पिस्तौल कैसेट कहलाती थी। उसको क्या माँगता था, चक्री या कैसेट? कहाँ से मिलती? कानूनी तौर से हासिल करने का तो कोई मतलब ही नहीं था। उसके लिए डीसीपी लाइसेंसिंग से पहले तो लाइसेंस ही बड़ी मुश्किल से मिलता था, फिर लीगल वेपन डेढ़ लाख से कम कीमत में नहीं आता था और ख़रीदार की बाबत मुकम्मल लिखा पढ़ी के बाद उसे बेचा जाता था। ऐसे हथियार से कत्ल करना तो अपने मौत के फरमान को खुद मुहर बंद करना था। तो गैर कानूनी हथियार चोर बाजार से बराबर। हथियार भी ऐसा कि उसको ट्रेस करने का कोई ज़रिया ना हो, उसका सीरियल नंबर रेती से घिसकर या तेजाब से जलाकर मिटा दिया गया हो और वो सुपारी किलर का काम जान पड़ता हो। सभ्य समाज की नाक, एक संभ्रांत फैमिली फिजिशियन, एक स्टेट सिटीजन ऐसा हथियार हासिल करता तो कहाँ से करता? शुक्रवार शाम को डॉक्टर सिंगला के क्लिनिक में एडवोकेट कपिल कोठारी का फ़ोन आया। पुणेकर वीकेंड पर पूना जा रहा है, कोठारी बोला। हाँ मालूम। ये नहीं मालूम होगा, इस बार बीवी को साथ ले जा रहा है। ये बात उसे कोठारी से पहले से मालूम थी, खुद नमिता ने उसे बताई थी। आ, नहीं, ये तो मुझे नहीं मालूम था। सोमवार सुबह लौटेंगे वो लोग। मैं सोच रहा हूँ वीकेंड पर हमारी भी तफरी हो जाए तो कैसा रहे। कहाँ? मैथेरॉन, कल सवेरे निकलेंगे। नहीं, कल मेरे कुछ इम्पोर्टेंट केस हैं जिनकी वजह से मॉर्निंग या क्लिनिक अटेंड करना मेरे लिए ज़रूरी है। मैं शाम का क्लिनिक मिस कर लूँगा, लेकिन दोपहर बाद एक एक डेढ़ बजे से पहले नहीं जा सकता। नो प्रॉब्लम, दो बजे तैयार मिलना, शॉर्ट स्टे के लिए पैकिंग समेत। ओके। माथेरान पहुंचते उन्हें शाम हो गई। उसके बाद का सारा वक्त इलाके में घूमने में, जो कि सिर्फ आठ किलोमीटर में आबाद था, और खाने पीने में गुजरा। वो एशिया का इकलौता पेडेस्ट्रियन हिल स्टेशन था जहाँ के टाउन लिमिट्स में किसी भी प्रकार के वाहन पर पाबंदी थी। अगले रोज़ उन्होंने लॉन्ग वॉक का और फिर होटल के स्विमिंग पूल का आनंद लिया। पूल पर उनकी दो लड़कियों से मुलाकात हुई जो उन्हीं की तरह अकेली थीं, सिलवासा से थीं और जिन्होंने उन्हें खूब भाव दिया। नतीजन लेट लंच उन लोगों का इकट्ठा हुआ और रात को ड्रिंक्स डिनर में शिरकत का वादा हासिल हुआ। शाम को टेरेस पर उन्होंने चाय पी, जिसके दौरान सिंगला एकाएक बोला, आ, मैं सोच रहा हूँ। क्या? कोठारी ने सहज भाव से पूछा। पुणे का इस वक्त कहाँ होगा? पूना में होगा और कहाँ होगा जहाँ की वो गया है? आ, क्या कर रहा होगा? तुम्हारा मतलब है नम नम नमिता क्या कर रही होगी? हूँ? अरे नहीं, अरे हाँ, मैं वकील हूँ, कुछ भाप नहीं सकता तो काहे का वकील हुआ?
सिंगला खामोश रहा। तुमने नौ नकद ना तेरह उधार वाली मसल नहीं सुनी जान पड़ती। क्या मतलब? अरे सोचो वो दोनों लड़कियां क्या कर रही होंगी जो सारा दिन हमें अखियों से गोली मारी करती रहीं। ये काम तो औरतें ही कर सकती हैं। मर्द ने गोली मारनी होती है तो क्या करें? मर्द की आंखें तो गोली चलाती नहीं। कभी कभी चलाती हैं, मारा गोली फिर भी नहीं चलाती। हाँ वो तो है। तो वो क्या करे? क्या मतलब? आदमी आदमी को कैसे मारता है? कोठारी ने गौर से उसकी तरफ देखा। क्या देखते हो? सिंगला विचलित से भाव से बोला। लगता है लंच पर कुछ ज़्यादा चढ़ गई तुम्हें। नहीं ऐसी कोई बात नहीं है। चलो उठो, आओ चल के उन लड़कियों को तलाश करें। लड़कियां उन्हें होटल में कहीं नहीं मिली। कोई परचेजिंग कर रही होंगी, चलो मार्केट में देखते हैं। ठीक। वो मार्केट के एक सिरे पर पहुंचे और दूसरे सिरे की तरफ चलने लगे। वो उन्हें वहाँ भी नहीं दिखाई दी। लॉन्ग वॉक पर निकल गई होंगी, सिंगला बोला। सुबह के बाद फिर? हाँ तो क्या प्रॉब्लम है? प्रॉब्लम तो कोई नहीं, लेकिन आदमी आदमी को कैसे मारता है? यार तुम यकीनन नशे में हो। नहीं तो फिर क्या प्रॉब्लम है तुम्हारी? प्रॉब्लम पूछना तुम्हारा तकिया कलाम बन गया जान पड़ता है। अरे मुझे छोड़ो, अपनी बात करो। क्यों इस बात को बार बार भज रहे हो? क्या है तुम्हारे मन में? वो नहीं जो तुम समझ रहे हो। मैं एक जनरल बात सोच रहा था। हम एक निहायत टेंस सोसाइटी में रहते हैं, नहीं? हाँ तो लोगों की सूरतों पर निगाह डालो तो क्या ये ख्याल नहीं आता कि इन लोगों में कितने ऐसे होंगे जो हर घड़ी किसी की खाविंद बीवी की, बीवी खाविंद की, मुलाजिम एम्प्लॉयर की, स्टूडेंट टीचर की, पड़ोसी पड़ोसी की मौत की कामना करते होंगे, और कितने ऐसे होंगे जो कामना नहीं करते होंगे, दृढ़ निश्चय कर चुके होंगे। क्या तुम्हारा खुद का ख्याल में ये बात कभी नहीं आई?